जय माता दी। दोस्तों, Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको छिपकली के बारे में जानकारी देंगे। नवरात्रों के दिनों में घर में छिपकली का आना शुभ होता है या अशुभ? दोस्तों, घर में अगर अचानक से छिपकली दिख जाए तो लोग डर के इधर उधर भाग जाते हैं या फिर उसे भगा देते हैं, और बहुत से लोग तो छिपकली को देख करके बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं घर में जीव का दिखना शुभ माना जाता है या अशुभ? दरअसल घर में छिपकली का दिखना धन लाभ के संकेत देता है, लेकिन अगर ये घर की पूजा घर में दिखाई दे तो ही धन लाभ के संकेत देता है। छिपकली का दिखना सिर्फ धन लाभ के संकेत ही नहीं, बल्कि परिवार के सदस्यों के बीच आ रही परेशानियां, मनमुटाव को भी दर्शाता है। छिपकली का कहाँ दिखना शुभ होता है और कहाँ नहीं। देखो, छिपकली कई प्रकार से अशुभ भी मानी जाती है और कई प्रकार से शुभ भी मानी जाती है। बात करते हैं कि छिपकली कौन सी अवस्था में शुभ मानी जाती है, कौन सी अवस्था में अशुभ। मान्यता है कि अगर दीपावली, नवरात्रि, इन शुभ दिनों की रात में घर में छिपकली दिख जाए तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। दरअसल छिपकली को माँ लक्ष्मी से जोड़ा गया है और ऐसी मान्यता है कि छिपकली के दिन घर में छिपकली का आना, यानी दीपावली के दिन या नवरात्रि के दिनों में घर में छिपकली का आना दिखाई देना माता लक्ष्मी के आगमन को दर्शाता है। छिपकली वैसे तो अशुभ है, लेकिन इसको वरदान भी मिला हुआ है कि जिसका आना, घर में आना या पूजा स्थल में दिखाई देना शुभ माना जाता है। इसकी जाति अशुभ है, लेकिन इसका आना शुभ माना गया है। ऐसा माना जाता है कि अगर किसी के नए घर में या घर में प्रवेश के समय छिपकली दिखाई दे जाए तो यह किसी पूर्वज या पिता के आगमन को दर्शाता है। ऐसी मान्यता है पूर्वज छिपकली के रूप में प्रकट होकर आशीर्वाद देने आते हैं। वही नए घर में प्रवेश करते समय अगर आपको छिपकली दिख जाए तो यह घर आपके लिए शुभ माना गया है। इसमें माता लक्ष्मी का वास रहेगा। यदि मरी हुई छिपकली आपको दिखाई दे जाए तो उस घर में प्रवेश नहीं करना चाहिए। कहते हैं कि सपने में छिपकली को लड़ते हुए देखना मतभेद दर्शाता है, आपकी किसी से लड़ाई हो सकती है। वही सपने में छिपकली को पकड़ने की कोशिश करना और छिपकली का डर कर भागना एक अच्छा संकेत है। इसका मतलब होता है कि आपको बहुत जल्दी शुभ समाचार मिलने वाला है और धन की प्राप्ति होने वाली है। घर में दो या दो से अधिक छिपकली लड़ाई करते हुए दिख जाए तो ये अशुभ संकेत होता है। वही पूजा करते समय अगर आपको छिपकली की आवाज़ सुनाई दे जाए या दो छिपकलियां चुपचाप आपस में चिपट करके दीवार पर हैं और आपकी तरफ देख रही हैं तो ये बेहद ही शुभ माना जाता है। उसी समय थोड़े से चावल आपको छिपकली के ऊपर डाल देने चाहिए। जिस समय आप माता की पूजा कर रहे हो उस समय आपको छिपकली दिख जाए तो ये शुभ मानी जाती है।
छिपकली अगर आपको दी जाए तो उस समय आपको माता लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करना चाहिए। वही शरीर पर छिपकली का गिरना शुभ और अशुभ संकेत को दर्शाता है। दोस्तों, आपके सिर को छोड़ करके कहीं भी छिपकली गिर जाए तो शुभ माना जाता है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आप भी बताएं कि आपको किस प्रकार छिपकली के दर्शन होते हैं।